Students, welcome again to learn with dhritiman. तो हम करने वाले हैं आज क्लास टेंथ की polity का ये सेकंड लास्ट वीडियो है, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं राज्यपाल और मुख्यमंत्री से संबंधित सभी प्रश्न। तो यदि आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनको देखिएगा, क्योंकि हम बिल्कुल सीरीज वाइज चल रहे हैं। हर चैप्टर जो है वो हमने अच्छे से कंप्लीट किया है। तो यदि आप अच्छे से देख रहे हैं और नोट्स बना रहे हैं तो आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग आप बहुत ही अच्छे से तैयारी कर रहे हो। चलिए आज स्टार्ट करते हैं। राज्य की कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? राज्य की कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? तो राज्य की कार्यपालिका में होते हैं राज्यपाल, एक मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद। याद रखना है, राज्य की कार्यपालिका में कौन-कौन होंगे? राज्यपाल, एक मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन टू, राज्य की कार्यपालिका का वैधानिक प्रधान कौन होता है? तो वो है राज्यपाल। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, राज्य की कार्यपालिका सत्ता की वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो हमने देखा कि जो संवैधानिक प्रधान है, जो वैधानिक प्रधान है, वो है राज्यपाल। लेकिन वास्तविक प्रधान की यदि बात आएगी तो वो होंगे मुख्यमंत्री और उसकी मंत्री परिषद। देखिए एग्जाम में यदि मुख्यमंत्री नहीं आता है तो आप वहां आंसर करेंगे मंत्री परिषद, क्योंकि उसी मंत्री परिषद का हेड कौन है? मुख्यमंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? देखिए अनुच्छेद एक सौ बावन में राज्यपाल की परिभाषा जो है वो दी है, और अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यों के लिए राज्यपाल होगा यह दिया हुआ है। और राज्यपाल की नियुक्ति कौन करेंगे? राष्ट्रपति करेंगे। ठीक है, याद रखना है राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, राज्यपाल की नियुक्ति कितने वर्ष की अवधि के लिए की जाती है? कितने वर्ष की अवधि के लिए की जाती है? तो राज्यपाल की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करते हैं। तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत राज्यपाल नियुक्त होते हैं। ठीक है, और पांच वर्ष के लिए किए जाते हैं। यदि राष्ट्रपति चाहें तो वो उन्हें उनके पद से हटा भी सकते हैं। तो राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पांच वर्ष के लिए की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या एक राज्य का निवासी राज्यपाल हो सकता है? तो इसका आंसर जो है वो आपको पता होना चाहिए कि एक राज्य का निवासी जो है वो राज्यपाल नहीं हो सकता। ठीक है, क्योंकि एक राज्य का निवासी जो है वो मुख्यमंत्री तो हो सकता है लेकिन राज्यपाल नहीं हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, राज्यपाल के पद के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए? तो राज्यपाल के पद के लिए योग्यताएं होती हैं, वह भारत का नागरिक हो, ये तो हम सभी में देखते हैं, चाहे राष्ट्रपति के बारे में देखें, राज्यपाल, मुख्यमंत्री के बारे में देखें।
तो यहाँ मेन चीज याद रखनी है आपको कि 35 वर्ष से अधिक आयु वह राज्यपाल के पद के लिए योग्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, राज्य की कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित होती हैं? तो कार्यपालिका में कौन-कौन आया था? राज्यपाल आया थे, मुख्यमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद थी। तो राज्य की कार्यपालिका शक्ति निहित है राज्यपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, राज्यपाल किसकी नियुक्ति करते हैं? राज्यपाल जिनकी नियुक्ति कर रहे हैं राष्ट्रपति। और राज्यपाल किसकी नियुक्ति कर रहे हैं? मुख्यमंत्री की, मुख्यमंत्री के परामर्श पर अन्य मंत्रियों की, अधिवक्ता की, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कौन करते हैं? राज्यपाल करते हैं। और यदि राष्ट्रपति की बात करें तो राष्ट्रपति जो हैं वो किन की नियुक्ति करते हैं? वो करते हैं प्रधानमंत्री की नियुक्ति, महान्यायवादी की नियुक्ति और प्रधानमंत्री की सलाह पर उसकी मंत्रिपरिषद की नियुक्ति राज्यपाल की करते हैं, उपराज्यपाल की, भारत के नियंत्रक महालेखावाद की नियुक्ति और चुनाव आयुक्त व संघ लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग की नियुक्ति, ये सभी नियुक्तियां जो है वो राष्ट्रपति कर रहे हैं। और राज्यपाल किसकी नियुक्ति कर रहे हैं? मुख्यमंत्री की, मुख्यमंत्री के परामर्श पर मंत्रियों की, अधिवक्ता की, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति किससे परामर्श लेंगे? तो जो हाई कोर्ट होता है उसके न्यायाधीश की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति परामर्श लेंगे वहां के राज्यपाल से, ठीक है, उस राज्य के राज्यपाल से राष्ट्रपति परामर्श लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, तो आपको एक चीज याद रखनी है, जहां उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की बात होती है तो वहां नियुक्ति कौन कर रहे हैं? राष्ट्रपति कर रहे हैं। लेकिन बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति कर रहे हैं, वहां आप राज्यपाल गलती से भी ना करिएगा। क्वेश्चन इलेवन है, कौन राज्य के मंत्रिपरिषद के सदस्यों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाता है व उनके त्याग पत्र स्वीकार करता है? तो वो कौन है जो मंत्रिपरिषद के सदस्यों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाते हैं और उनके त्याग पत्र को भी स्वीकार करते हैं? तो आंसर है राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, व्यवस्थापिका का अधिवेशन बुलाने और स्थगित करने का अधिकार किसे होता है? व्यवस्थापिका का अधिवेशन बुलाने और उसे स्थगित करने का अधिकार किसे होता है? तो इसका आंसर है राज्यपाल को, ठीक है। व्यवस्थापिका का अधिवेशन बुलाने और स्थगित करने का अधिकार किसे है? राज्यपाल को। वहीं हम अगर सेंट्रल में देखते हैं तो वहां पर राष्ट्रपति को अधिवेशन बुलाने, संसद का जो अधिवेशन है उसे बुलाने और स्थगित करने का अधिकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आम चुनाव के बाद विधानमंडल की पहली बैठक को कौन संबोधित करता है?
तो आम चुनाव के बाद विधानमंडल की प्रथम बैठक को संबोधित संबोधित करते हैं राज्यपाल। वहीं हमने केंद्र में क्या देखा था? राष्ट्रपति जो हैं वह कर रहे थे प्रथम बैठक को, ठीक है, संबोधित कर रहे थे। और अध्यक्षता कौन कर रहे थे वहां? अध्यक्षता कर रहे थे लोकसभा अध्यक्ष, जिन्हें स्पीकर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, यदि राज्य के विधानमंडल का अधिवेशन ना हो रहा हो तो अध्यादेश जारी करने का अधिकार किसे होता है? तो यहाँ राज्य की बात हो रही है, तो राज्य के विधानमंडल का अधिवेशन नहीं हो रहा हो तो अध्यादेश जारी करेंगे राज्यपाल। कौन जारी करेंगे? राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, कोई भी धन विधेयक किसकी स्वीकृति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जाता है? नहीं किया जा सकता। कोई भी धन विधेयक किसकी स्वीकृति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है? तो इसका आंसर है राज्यपाल। राज्यपाल की स्वीकृति के बिना कोई भी धन विधेयक स्वीकृत नहीं किया जा सकता है। और यदि हम बात करेंगे केंद्र की, तो सेंट्रल में भी वही बात है कि कोई विधेयक जो है धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय तो करते हैं लोकसभा अध्यक्ष, लेकिन संसद में धन विधेयक प्रस्तुत कौन करेंगे? राष्ट्रपति करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर है ना दो बातें आप याद रखिए कि धन विधेयक और वित्त विधेयक, इस पर कभी भी संयुक्त बैठक नहीं होती है, ठीक है। धन विधेयक और वित्त विधेयक, इस पर कभी भी संयुक्त बैठक नहीं होती है। और धन विधेयक, वित्त विधेयक लोकसभा में रखने से पहले राष्ट्रपति की अनुमति मिलती है, उसके बाद वो लोकसभा में जाता है, फिर राज्यसभा में और वापस राष्ट्रपति के पास आ जाता है, ठीक है। तो कोई भी धन विधेयक किसकी स्वीकृति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है? तो यहाँ हम विधानमंडल की बात कर रहे हैं, तो राज्यपाल की स्वीकृति के बिना प्रस्तुत नहीं हो सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, राज्य की संचित निधि किसके अधिकार में रहती है? राज्य की संचित निधि किसके अधिकार में रहती है? वह रहती है राज्यपाल के अधिकार में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार क्षमादान का अधिकार राज्यपाल को है? तो वो कौन सा अनुच्छेद है जिसमें राज्यपाल को क्षमादान का अधिकार है? तो वो है अनुच्छेद 161। और यदि राष्ट्रपति की बात करें तो राष्ट्रपति को अनुच्छेद 72 72 के तहत क्षमादान का अधिकार है और राज्यपाल को अनुच्छेद 161 के तहत। तो ऐसे कॉम्बिनेशन बिठाइए, अनुच्छेद 161 राज्यपाल को क्षमादान का अधिकार, अनुच्छेद 72 राष्ट्रपति को समाधान का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, मंत्रिपरिषद का कार्य राज्यपाल को सहायता और परामर्श देना होता है, यह किस अनुच्छेद में है? 163 अनुच्छेद, जिसमें है कि राज्यपाल को सहायता और परामर्श देना मंत्रिपरिषद का कार्य है। और 161 हमने क्या देखा था अभी थोड़ी देर पहले कि राज्यपाल को क्षमादान का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, किस अनुच्छेद में राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति, मुख्यमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं? वो कौन सा अनुच्छेद है जिसमें राज्यपाल जो है वो मुख्यमंत्री की नियुक्ति भी कर रहे हैं और मुख्यमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी करते हैं? तो यह है अनुच्छेद 164। याद रखना है, अनुच्छेद 164 के तहत राज्यपाल मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो मंत्री परिषद जो है वो किसके प्रति उत्तरदायी होती है? वह विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, पद ग्रहण के पूर्व मंत्रियों को राज्यपाल के समक्ष कौन सी वो दो शपथ लेनी होती है? देखिए, शपथ लेते हैं राज्यपाल के समक्ष, ये तो हम याद रखते हैं, लेकिन ऑप्शन में इस तरीके से पूछा जाएगा, कंफ्यूज हो जाओगे। तो पद ग्रहण से पहले मंत्रियों को राज्यपाल के समक्ष दो शपथ लेनी होती है। तो यहाँ याद रखना है कर्तव्य पालन और गोपनीयता की, ठीक है, कर्तव्य पालन की और गोपनीयता की शपथ लेनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, राज्य में मंत्रिपरिषद का अधिकतम कार्यकाल कितना हो सकता है? मंत्रिपरिषद का कार्यकाल कितना हो सकता है राज्य में? तो वह होता है 5 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार मंत्रियों के वेतन भत्ते निश्चित करने का अधिकार राज्य विधानमंडल को है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 164(5 के तहत मंत्रियों के वेतन भत्ते निश्चित करने का अधिकार राज्य विधानमंडल को है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 24, संविधान के अनुसार महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों तथा उन उच्च अधिकारियों की नियुक्ति कौन करते हैं? तो हम इसके बारे में बात कर चुके हैं कि राज्यपाल जो हैं वही करते हैं, महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और उच्च अधिकारियों की नियुक्ति कौन करते हैं? राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, राज्य का वार्षिक बजट वित्तीय वर्ष के आरंभ से पहले किसके द्वारा विधानसभा में प्रस्तुत किया जाता है? राज्य का वार्षिक बजट वित्तीय वर्ष के आरंभ से पूर्व किसके द्वारा विधानसभा में प्रस्तुत किया जाता है? तो इसका आंसर है वित्त मंत्री द्वारा, ठीक है। नाम से ही आपको स्पष्ट हो रहा है कि वित्त मंत्री राजा द्वारा राज्य का वार्षिक बजट जो है वह विधानसभा में प्रस्तुत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 26, राज्य में बजट को पारित करने का उत्तरदायी किसे है? राज्य में बजट को पारित करने का उत्तरदायी किसे है? तो यह होता है मंत्री परिषद को। राज्य में बजट को पारित करने का उत्तरदायी होता है मंत्री परिषद। क्वेश्चन 27, मंत्री परिषद और राज्यपाल के बीच संबंध स्थापित करता कौन है? मंत्री परिषद और राज्यपाल के बीच में कड़ी का कार्य कौन करते हैं? वो करते हैं मुख्यमंत्री। तो ये आज का अंतिम प्रश्न था। इसके बाद लास्ट वीडियो आएगा और आपकी polity समाप्त हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.